Hello everyone, welcome to even study point. So friends, जैसा कि थंबनेल देखकर ही आपको पता चल गया होगा कि आज हम बात करने वाले हैं UPPSC ज्वाइनिंग के अपडेट के बारे में कि UPPSC की ज्वाइनिंग कब तक होगी। तो आप लोगों को पता है कि यहाँ पर अलग अलग डिपार्टमेंट यहाँ पर जो है जो है ज्वाइनिंग होनी है आपकी, जिसमें कि आपका केजीएमयू है, मेडिकल हेल्थ है और मेडिकल एजुकेशन। तो यहाँ पर तीनों डिपार्टमेंट में अलग अलग ज्वाइनिंग होनी है। तो यहाँ पर जो है जैसा कि अभी एक बीच में आप लोगों को पता लगा कि यहाँ पर जो है स्टे लग गया था, यहाँ पर एक रिट दायर कर दी गई थी जो है। तो रिट की सच्चाई क्या है वो पूरी रिट की इन्फॉर्मेशन हम आपको यहाँ पर दिखाएंगे। पूरी रिट यहाँ पर आपको ओपन करके दिखा रहे हैं और साथ ही में यहाँ पर जो है आपको जो लेटर जारी किया गया था बीच जो आयोग की तरफ से कि यहाँ पर ज्वाइनिंग वगैरह कब होगी सचिव सचिव की तरफ से, वो आपको यहाँ पर हम पूरी अपडेट यहाँ पर इस वीडियो में देने वाले हैं और एक एक्सपेक्टेड आपको बताएंगे कि ज्वाइनिंग आपकी कब तक होने वाली है। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया या फिर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फ्रेंड्स चलते हैं एक एक करके यहाँ पर अपडेट की तरफ। तो सबसे पहले यहाँ पर जो है हम बात करेंगे जो यहाँ पर जो रिट दायर की गई थी उसके बारे में। तो जो रिट दायर हुई है वो किसने दायर की, कब दायर की हुई थी, कब इसका जो है रजिस्टर्ड हुई थी रिट और कब इसकी सुनवाई हुई और अभी सुनवाई कब होनी है, इन सब की जानकारी आपको इसमें हम प्रोवाइड करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर हम रिट ओपन करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं ऊपर दिया हुआ है high court of judicature judicature at Allahabad, यानी इलाहाबाद हाई कोर्ट की ये रिट है। आप देख सकते हैं केस स्टेटस यहाँ पर दिया हुआ है writ A W R I A अट्ठारह पंद्रह दो हज़ार बाईस। तो अट्ठारह पंद्रह जो है ये केस नंबर यहाँ पर जो है कितना अट्ठारह पंद्रह है और कब दायर किया गया, दो हज़ार बाईस में यहाँ पे दायर किया गया था। फाइलिंग नंबर यहाँ पर आप देख सकते हैं दिया हुआ है, यहाँ पर फाइलिंग नंबर आपको मिल जाएगा और इसी के जस्ट सामने इसी कॉलम में फाइलिंग डेट आपकी मिल जाएगी, कब यहाँ पे फाइल हुआ था डेट ये केस। तो 28 जनवरी 2022 को ये डेट यहाँ पे फाइल हो चुका था फाइनली। और उससे पहले जो रजिस्ट्रेशन हुआ था, इसका रजिस्ट्रेशन कब किया, किया गया था केस का, वो आपका सत्रह दो दो हज़ार बाईस को जो है यहाँ पर रजिस्ट्रेशन हुआ, सत्रह दो दो हज़ार बाईस को यहाँ पर रजिस्ट्रेशन हुआ और सी एन आर नंबर आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर केस स्टेटस आप सभी लोग देख सकते हैं, यहाँ पर सारा केस, केस स्टेटस दिया हुआ है। इसमें सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी कि फर्स्ट हियरिंग डेट क्या थी आपकी, तो वो आपकी थी तेईस फरवरी दो हज़ार बाईस को यहाँ पर फर्स्ट हियरिंग डेट थी आपकी। तो तेईस फरवरी को जो यहाँ पर पहली सुनवाई हुई और जो नेक्स्ट हियरिंग डेट क्या रखी गई है वो आपकी उन्नीस अप्रैल दो हज़ार बाईस है। डेट फिक्स्ड यहाँ पर ऑलरेडी लिखा है कि उन्नीस अप्रैल को यहाँ पर आपकी सुनवाई है। तो उन्नीस अप्रैल को जो यहाँ पर सुनवाई होने वाली है वो किस लिए है, तो आपको पता है कि जो ये रिट आप देख रहे हैं इसको यहाँ पर किसने दायर किया था, सबसे पहले उसकी डिटेल आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पे पिटिशनर कौन-कौन है यहाँ पे देख सकते हैं, पिटिशनर की डिटेल यहाँ पे दी हुई है। तो पिटिशनर यहाँ पे जो है प्रीति पटेल एंड अनदर, यानी कि दो और लोग यहाँ पर हैं प्रीति पटेल के साथ साथ यहाँ पर दो और कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने यहाँ पर ये रिट यहाँ पर दायर की थी। और इनके जो एडवोकेट हैं वो कौन-कौन है आप यहाँ पर उनके नाम भी देख सकते हैं। एडवोकेट अजय त्रिपाठी जी है, सूर्य प्रकाश पांडे और सुनील कुमार शुक्ला, ये तीन एडवोकेट जो है पिटिशनर की तरफ से। और रिस्पोंडेंट यानी कि जो है state of UP and two others की तरफ के की तरफ से जो यहाँ पे है वो सीएससी यहाँ पर देख सकते हैं एडवोकेट हैं और वी के सिंह रघुवंशी और एम एन सिंह यहाँ पर जो है जो है इसके जो है अपोजिट में है। तो यहाँ पर जो पिटिशनर और रिस्पोंडेंट जो है उनकी डिटेल यहाँ पर आपको मिल जाएगी, उनके एडवोकेट कौन है इसकी डिटेल यहाँ पर आपको दे दी गई है। अब यहाँ पर जो आपको बता देना चाहिए कि 19 अप्रैल को जो यहाँ पर नेक्स्ट सुनवाई होने वाली है, तो 19 अप्रैल तक आपको वेट करना पड़ेगा। 19 अप्रैल को जो सुनवाई होगी उसके बाद ही यहाँ पर कोई फैसला आएगा, उसी के बाद यहाँ पर जो है अब ज्वाइनिंग होने वाली है। तो 19 जो अप्रैल को जो आपका डिसीजन आएगा उसके बाद यहाँ पर जो है ज्वाइनिंग आपको दी जाएगी। तो 19 अप्रैल के बाद कब आपकी ज्वाइनिंग होगी ये एग्जैक्ट ना मैं कह सकता हूँ ना कोई बता सकता है, क्योंकि UPPSC भी ये एग्जैक्ट अभी नहीं क्लियर कर सकता है कि ज्वाइनिंग कब होगी, किस डेट में होगी, ये इन्फॉर्मेशन नहीं दे सकता है। लेकिन आपकी ज्वाइनिंग जो है अब वो 19 अप्रैल के बाद ही होने वाली है, क्योंकि 19 अप्रैल को यहाँ पर सुनवाई है। अच्छा, यहाँ पे जो सबसे बड़ा डाउट कैंडिडेट्स के मन में उठ रहा है वो ये है कि जो स्टे लगा हुआ है, जो ये केस आप देख रहे हैं रिट दायर की गई है, ये क्यों दायर की गई? तो रिट जो दायर की गई थी वो मार्क्स को लेकर थी कि यहाँ पर जो है जो आप यहाँ पर अभी हाल ही में जो कट ऑफ जारी की गई है, आप देख सकते हैं कट ऑफ जो आई थी उसमें कैंडिडेट्स का ये कहना है कि हमारे मार्क्स जो हैं कट ऑफ से ज़्यादा थे। और ये लेकिन ये केस जो दायर हुआ था आप देख सकते हैं फाइलिंग डेट 28 जनवरी 2022 का, तो केस ये तभी दायर कर दिया गया था, काफ़ी अच्छे नंबर थे, क्योंकि कैंडिडेट्स का कहना था कि जो है उस समय जो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन हुआ, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया, उसमें उन लोगों को शायद नहीं बुलाया गया। तो क्यों नहीं बुलाया गया इसीलिए को लेकर, क्योंकि उन लोग नंबर भी अच्छे थे, उनका कहना कि मेरे हमारे नंबर अच्छे हैं, मैंने जो आंसर की मिलाई या जो भी है उसके हिसाब से मेरे मार्क्स अच्छे हैं, बट हमें जो है डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के प्रोसेस में नहीं बुलाया गया। और जो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन का प्रोसेस हुआ उसमें ये बोला गया था कि मिनिमम 20 नंबर से ऊपर क्वालिफाइड सभी कैंडिडेट्स को जो है यहाँ पर बीस हज़ार कैंडिडेट्स की समथिंग कुछ लिस्ट जारी की गई थी कि जो 20 नंबर से ऊपर कैंडिडेट्स मार्क्स पाए हैं उनकी लिस्ट यहाँ पर जारी की गई। तो उसके बाद यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए जो है बुलाया गया था और जो है बीस हज़ार कैंडिडेट्स के यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स मांगे गए थे, कन्वोकेशन फॉर्म वगैरह फिल करके उसके बाद यहाँ पर जो है आप लोगों ने फॉर्म सेंड किया। उसके बाद जो है उसमें से जितने भी कैंडिडेट्स को बुलाया गया उसकी लिस्ट अलग से जारी की गई कि किस कैंडिडेट्स का डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन किस डेट में है, इसकी इन्फॉर्मेशन उसमें दी गई। कन्वोकेशन फॉर्म फिल करने के बाद आपने इसको सबमिट किया, उसके बाद यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन का प्रोसेस हुआ। लेकिन इनमें जो है इनका कहना यह है कि कैंडिडेट्स का कि जो है अभी जो कट ऑफ जारी की गई उससे जो है उनके मार्क्स ज़्यादा हैं। अब भी, भी उनका ये कहना है कि हाँ उनसे मार्क्स ज़्यादा, तो हाँ ठीक है, क्लियर है, ये बात आपकी सही है कि आपके मार्क्स ज़्यादा हैं, लेकिन क्या आपने जो है अपना फॉर्म आवेदन चेक किया था, आवेदन में किसी प्रकार की कोई गलती तो नहीं थी, कन्वोकेशनल फॉर्म जो फिल किया उसमें कोई गलती तो नहीं थी, या फिर जो आपने कन्वोकेशनल फॉर्म फिल करके जो भेजा फॉर्म वहाँ पर उसमें कोई डॉक्यूमेंट्स कम तो नहीं था, कहीं सिग्नेचर तो नहीं छूटा था, या फिर जो है आपका कन्वोकेशनल फॉर्म जो है जो डेट थी लास्ट डेट उसके बाद पहुंचा। तो ये सब चीज़ें आपको वहां पर दिखानी होंगी। अगर कन्वोकेशनल फॉर्म आपका लास्ट डेट के बाद पहुंचा तब भी तो आप डिस्क्वालीफाई ही माने जाएंगे, क्योंकि अगर आपने टाइम पे नहीं भेजा होगा तो कन्वोकेशनल फॉर्म जो है आपने फिल करके जो भेजा वो आपका टाइम पे नहीं पहुँचा होगा, तो ये भी हो सकता है, या फिर कोई डॉक्यूमेंट्स कम रह गया हो, ये सब चीज़ें वहाँ पर जो है देखी जाएंगी। तो तेईस उन्नीस अप्रैल को जो यहाँ पे सुनवाई होगी उसमें जो ये कैंडिडेट्स हैं प्रीति पटेल एंड अनदर जितने भी कैंडिडेट्स हैं ये इनको जो है अपना साक्ष्य देने होंगे, सारे साक्ष्य देने होंगे कि हाँ मार्क्स देने होंगे, कट ऑफ लिस्ट देनी होगी, साथ में अपने सारे डॉक्यूमेंट्स भी यहाँ पर देने होंगे कि क्या क्या आपने भेजा है क्या, और आवेदन फॉर्म को भी आपको यहाँ पर लेकर, मतलब आपको सारे साक्ष्य यहाँ पर आपको UPPSC के जो, के जो है अगेंस्ट अगर जा रहे हैं तो आपको वो सारे साक्ष्य दिखाने होंगे। और इसके लिए जो है उन्नीस अप्रैल तक जो है UPPSC की तरफ से जो है एडवोकेट्स हैं वो अपने साक्ष्य यहाँ पर प्रस्तुत करेंगे। अगर आप जो है आपके साक्ष्य कमज़ोर होते हैं या जो है कुछ ऐसा होता है तो आपकी याचिका खारिज कर दी जाएगी, ये तो क्लियर है। और दूसरी बात रही कि यहाँ पे जो स्टे लगा हुआ है इसको लेकर जो ज्वाइनिंग रुकी हुई है, तो यहाँ पे ज्वाइनिंग वाले कैंडिडेट्स को एक चीज़ ये बताना चाहेंगे कि जो जिनका नाम यहाँ पर ऑलरेडी जारी हो चुका है, जिनके लिस्ट यहाँ पे जारी हो गई कट ऑफ के अकॉर्डिंग यहाँ पर जो है आप लोग क्वालिफाई हैं, तो आप लोगों की ज्वाइनिंग तो हंड्रेड परसेंट होगी। अगर इन जो यहाँ पे इन कैंडिडेट्स के पक्ष में फैसला भी जाता है तो आप लोगों की ज्वाइनिंग नहीं रुकने वाली है, ना ही कोई कैंडिडेट्स उसमें से बाहर किया जाएगा। तो जितने भी कैंडिडेट्स का नाम वहाँ पर इस लिस्ट में जारी किया गया था वो ज्वाइनिंग उनको होनी ही होनी है, ज्वाइनिंग उनको दी जाएगी। अलग जब ये अगर पक्ष फैसला जो आया उन्नीस अप्रैल को जो फैसला आएगा वो अगर प्रीति पटेल एंड अनदर के पक्ष में जा रहा है तो इनको जो है अलग से यहाँ पर जो है ज्वाइनिंग दी जाएगी। इसके लिए जो है जो पहले से कैंडिडेट जिनकी लिस्ट जारी हो चुकी है उनको यहाँ पर किसी में किसी प्रकार का चेंज नहीं किया जाएगा या उनको हटाया नहीं जाएगा कि हाँ फिर से मेरिट लिस्ट जारी होगी या फिर से जो कट ऑफ जारी होगी उसके बाद जो कैंडिडेट क्वालिफाई होंगे वो ज्वाइन करेंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। क्योंकि यहाँ पर जो लिस्ट जारी हो चुकी है वो सभी ज्वाइन करेंगे। तो ये एक अच्छी खबर आप लोगों के लिए है कि वो सभी कैंडिडेट्स को ज्वाइन, हाँ थोड़ा लेट जरूर हो रहा है, लेट क्या मैं तो कहता हूँ काफ़ी लेट हो रहा है, काफ़ी स्लो प्रोसेस यहाँ पर चल रहा है और अब तक ज्वाइनिंग हो जानी चाहिए थी कायदे से देखा जाए। लेकिन 2017 में भी यही हुआ था कि हाँ कोई रिट वगैरह दायर हो गई थी, उसके बाद जो है स्टे लग गया, फिर उसमें भी काफ़ी लेट हुआ, एक एक साल लोग वेट किए, उसके बाद ज्वाइन हुआ। तो ऐसे ही यहाँ पर मैं ये चाहूँगा कि जो आप सभी कैंडिडेट्स एक बार जो भी नियरेस्ट वहाँ इलाहाबाद में हो, इलाहाबाद UPPSC में जाएँ और ज्वाइनिंग के लिए बात करें, क्योंकि जितना लेट होगा उतना आपके लिए ही प्रॉब्लम क्रिएट करेगा कि अगर कोई और यहाँ पर किसी ने रिट दायर कर दिया अभी जो ज्वाइनिंग से पहले, तो फिर आपका यहाँ पर डिले ही होना है, फिर आपका डिले हो जाएगा एक दो मंथ। तो इससे बेटर यह है कि आप सभी लोग जो भी वहाँ नियरेस्ट हो पहुँच सकें इलाहाबाद UPPSC ऑफिस, वो यहाँ पर जाकर बात करें। और एक चीज़ और यहाँ पर बता दें कि UPPSC यहाँ पर जो है एक एग्जामिन बॉडी है, कोई जॉब नहीं है। जॉब तो जो है आपकी गवर्नमेंट है, यूपी गवर्नमेंट की जॉब है, तो जॉब तो यूपी गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग ही होगी। लेकिन यहाँ पे एग्जामिन बॉडी है UPPSC, तो वो तो यहाँ पे जो है संस्थाएं या हॉस्पिटल्स होते हैं उसमें बोल दिया था कि हमारे पास वैकेंसीज हैं, हमको आप एग्जामिन एग्जामिन बॉडी है आप, और हमको सेलेक्टेड कैंडिडेट दीजिए, वो जो है क्वालिफाइड, मतलब उनसे एग्जाम लीजिए और क्वालिफाई करके जो है सेलेक्ट अगर सेलेक्ट हो जाए तो उनको हमें दे दीजिए, हम अपनी वैकेंसी फिल कर लेंगे आपके थ्रू। तो ये जो है एग्जामिन बॉडी होती है, ये आपको कोई वो नहीं है कि हाँ आप उसके खिलाफ जैसे जा रहे हैं वैसा कोई दिक्कत नहीं है, आप जाइए, बिल्कुल लड़िए, केस लड़िए, लेकिन विद साक्ष्य आपको जो है प्रूफ के साथ आपको वहाँ पर केस लड़ना होगा। और यहाँ पर ऐसे में जो भी है, जितने भी कैंडिडेट यहाँ पर सेलेक्टेड है वो बिल्कुल भी परेशान ना हो, उनकी ज्वाइनिंग हंड्रेड परसेंट होगी। जिनका नाम यहाँ पर है उनकी ज्वाइनिंग जो है यहाँ पर हंड्रेड परसेंट होगी, किसी भी प्रकार का कोई डाउट इसमें नहीं है। एग्जैक्ट ज्वाइनिंग जो है आपकी जो उन्नीस तारीख को जो अभी हियरिंग है उसके बाद ही पता चलेगा कि कब तक यहाँ पर जो है आपकी ज्वाइनिंग होगी, क्योंकि अभी आपका जो है यहाँ पर मेडिकल होना है, मेडिकल वेरिफिकेशन और पुलिस वेरिफिकेशन भी होना है, तो ये दोनों प्रोसेस भी यहाँ पर होने ही होने हैं।
तो थोड़ा सा टाइम जरूर लगेगा। तो ये तो हो गई रिट, आप देख सकते हैं रिट, यहाँ पर पूरी रिट आपको देखने को मिल जाएगी। इसमें मैंने पूरी रिट आपको दिखा दी है, इसमें किसी प्रकार का अगर कोई डाउट है आप लोग सभी लोग देख सकते हैं। ये रिट आप यहाँ पर देख सकते हैं, पूरी डिटेल इसमें दी हुई, सभी लोग इसको देख सकते हैं। इसमें अभी स्टेटस पेंडिंग में दिखा रहा है। तो यहाँ पर ये पूरी रिट यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं। अब यहाँ पर चलते जो लेटर जारी किया गया था ज्वाइनिंग से रिलेटेड कि हाँ ज्वाइनिंग के संबंध में, तो उसका लेटर भी यहाँ पर आपको हम दिखा देते हैं एक बार। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रेषक जो थे कौन से थे, अमित मोहन प्रसाद जी थे, अपर मुख्य सचिव उत्तर प्रदेश शासन। इन्होंने लेटर जारी किया था किसको, महानिदेशक चिकित्सा स्वास्थ्य एवं सेवाएं उत्तर प्रदेश लखनऊ को यहाँ पर जो है, और महानिदेशक परिवार कल्याण उत्तर प्रदेश लखनऊ को जो है नोटिस जारी की थी। आ, जो आवेदन जो है लेटर जारी किया था कि जो है लोक सेवा आयोग द्वारा उत्तर प्रदेश द्वारा आयोजित प्रतियोगितात्मक परीक्षाओं तथा अन्य चयनों के आधार पर चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति प्रदान किए जाने के संबंध में। तो यहाँ पर नियुक्ति के लिए जो है आर्डर ऑलरेडी आ चुका आठ अप्रैल की, ये देख सकते हैं लेटर जारी किया गया था आठ अप्रैल को। और यहाँ पे बोला सारी चीज़ें आपको पहले भी इसके संबंध में एक वीडियो डाला जा चुका है, पूरी इन्फॉर्मेशन इसमें दी गई थी कि यहाँ पे जो संबंधित विभाग और संस्तुतियाँ आवंटन प्राप्त होने के बाद तीन माह के अंदर नियुक्ति आदेश जारी करना सुनिश्चित किया जाए। तो यहाँ पर जैसा कि बोला गया कि जो भी संबंधित विभाग है जिनके द्वारा संस्तुतियाँ दी गई थी, आख्या दी गई थी और आवंटन जो है दे दिया गया है, अब तो इनको यहाँ तीन महीने के अंदर नियुक्ति देनी है। ये जो है आदेश जो है अपर मुख्य सचिव की तरफ से आ चुका है। ऊपर आपने देखा अपर मुख्य सचिव मोहन प्रसाद जी ने ये आदेश यहाँ पर कर दिया है। <clears throat> उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं प्रथम नियुक्त आदेश निर्गत करते समय चयनित अभ्यर्थी को कार्यभार ग्रहण हेतु नियुक्त आदेश प्राप्त से एक दो माह का समय दिया जाए। तो यहाँ पर ये भी सारी चीज़ें यहाँ पर साफ साफ लिखी हुई हैं। जब यहाँ पर तीन महीने में आपको ज्वाइनिंग देने के लिए बोला गया कि जो है संस्तुतियाँ जो हुई उसके बाद जो यहाँ पर तीन महीने का टाइम दिया गया है, तीन महीने में आपको ज्वाइनिंग करना है, तो जल्द ही आपकी ज्वाइनिंग यहाँ पर श्योर है, इसमें किसी प्रकार का कोई भी डाउट नहीं है। तो यहाँ पे जैसा कि बोला गया तीन महीने में आपको यहाँ पे ज्वाइनिंग करानी है, तो जल्द ही यहाँ पर तीन महीने आपका ज्वाइनिंग होने वाली है। तो ये जो लेटर भी जारी कर दिया गया है, आपको मैंने रिट भी दिखा दी है। तो किसी भी प्रकार का कोई भी डाउट यहाँ पर अब आप लोगों को नहीं होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे जिन भी कैंडिडेट्स की लिस्ट यहाँ पे जारी हो चुकी है उनकी यहाँ पे ज्वाइनिंग हंड्रेड परसेंट होगी। जिनको केजीएमयू मिला उनको केजीएमयू में मिलेगा, जिनको मेडिकल हेल्थ मिला है उनको मेडिकल हेल्थ डिपार्टमेंट जो सी सी पी सी जो भी ज्वाइन होंगे वो मिलेगा, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, और जिनको मेडिकल एजुकेशन मिला उनको जो है मेडिकल एजुकेशन में ज्वाइन करना है। तो इसमें किसी प्रकार का कोई डाउट नहीं कि, कि अब यहाँ पर कोई लिस्ट चेंज होगी। अगर वो जो रिट जो है अभ्यर्थियों के पक्ष में जाती है, जिन्होंने रिट दायर की है, तो उनको अलग से जारी कर दिया जाएगा लेटर, उनकी पोस्टिंग अलग से कर दी जाएगी। और एक चीज़ यहाँ पे मैं और कहना चाहूँगी कि कभी भी जो है हाई कोर्ट कोई ऐसा फैसला नहीं सुनाता जो भविष्य में के खिलाफ, मतलब जो छात्र हित के खिलाफ हो, तो वो छात्र हित में ही हमेशा फैसला सुनाएगी। तो आपके हितों का को ध्यान में रखते हुए ही हाई कोर्ट का फैसला आएगा। तो आप लोगों की ज्वाइनिंग बिल्कुल भी यहाँ पे रुकने वाली नहीं है, तो किसी प्रकार का यहाँ पर आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए। तो बस इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, आपका सिर्फ डाउट यहाँ पे क्लियर करना था, तो आपका यहाँ पे डाउट मैंने क्लियर कर दिया। तो जल्द ही आपकी ज्वाइनिंग होने वाली है अप्रैल उन्नीस अप्रैल के बाद यहाँ पे कभी भी ज्वाइनिंग आप कह सकते हैं, मेडिकल वेरिफिकेशन, पुलिस वेरिफिकेशन आपका कभी भी हो सकता है, और जो है उसके बाद जो है आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी। तो फ्रेंड्स पूरी अपडेट को मैंने यहाँ पर इस वीडियो में कवर कर दिया है, तो वीडियो को बिना स्किप के लास्ट तक देखना है। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।